वेल्कम फ्रेंद्स तुइन आस रेसिपी जो की है चीज पूरी काफी टेस्टे होता है यह स्नैक और आपको पसंद राएगा लेट्स जी कैसे बनाते है गालिक चीज पूरी मैं बनाने जा रही हूं दो लोगों के लिए तो उसके लिए मैंने लिया है आधा कप मैदा वन फोर्थ कप आठा गिहूंका आधा कप मुजरीला चीज ग्रेट किया हुआ कसा हुआ आधा कप पनीर कसा हुआ वन थर्ड टीस्पून नमक और टू पिंच मीठा सोडा और वन टीस्पून कसा हुआ गार्लिक वन फोर्थ टीस्पून ओर्गेनो सीजनिंग और हाफ टीस्पून कुटी हुए सुखी लाल मिर्च फ्लेक्स लिए है हमने दो पिंच काली मिर्च पिसी हुई और हाफ टीस्पून पुदीना जो कि सूखा हुआ है साथ ही पूरी को फ्राय करने के लिए ओल और आटा गुनने के लिए पानी आटा गुनने के लिए हम वाम वाटर यूज करेंगे तो उसे हम हलका सा वाम करने के लिए स्टोप पर रखा है हमने हाई फ्लेम पर अब एक बड़े बोल में हम अपने सारे इंग्रेडियन्स मैदा, आटा, कार्लिक, नमक, सोडा, काली मिर्च और पुदीना, और गैनो सीजनिंग और लाल मिर्च, पनीर और चीज सब को डाल कर अच्छे से हम मिक्स करेंगे, इन्हें आपने काफी अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो चीज है और पनीर है वो आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए, इस तरह से आपने दोना हाथों से इसे मिक्स करना है, काफी अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है, देख अच्छे से दुबारा से और गुनना है हमें और एक स्मूथ हमारा जो है सॉफ्ट डो नहीं बनानी है हमने थोड़ इसी स्लाइटली हाट दो हमने त्यार करने है लेखिए पानी इसमें और डालने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है हमारा डो जो है वो तयार हो रहा है डो इस्पून ओयल लेकर इसे अगैन थोड़ा सा गुनना है ताकि यह थोड़ा अच्छे से और स्मूथ तैयार हो जाए और हमारी पूरियां काफी फूली हुई और अच्छी बने अब एक पैन को हमने हाफ फिल कर लिया है ओयल के साथ इसे हाई फ्लेम पर गरम करेंगी तेज अब अपने डो से हमने इस तरह से लेकर थोड़ा सा डो उसे इस तरह से गोल करना है एक पेडा बनाना है और उस पेड़े को चकले पर रपकर अब उस पर थोड़ा सा ओयल डालना है चारो तरफ लगाने के बाद अब हम इसे बेलेंगे बेलन के साथ और एक थोड़ी इसी चपाती बनाएंगे देखिए ये गोल बड़ी चपाती हमारी बन गई है आज हम जो पूरिया है वो गोल ना बनाकर ट्राइंगुलर बनाने वाले हैं तो उसके लिए अब हमें सिंप्ली इसको बीच में से कट करना है और अगैन इसको फिर से हां सेंटर से करना है और दे पर काफी तेज गरम हो गया है अब हम इसमें अपनी बेली हुए पूरियों को डालेंगे और फ्राइ करेंगे गोल्डन ब्राम होने तक हाई फ्लेम पर ही इन्हें स्लाइटली कॉर्णर से प्रेस करेंगे और सेखेंगे जैसे यह हल्की सी नीचे से सिक जाएगी तो हम इसे फ्लिप करेंगे यह देखिए पूरी हमारी फूल गई है यह देखिए हमारी पूरी गोल्डन ब्राउन हो चकी है अब हम इसे पैन में से निकाल लेंगे इसी तरह से अपनी बाकी ही पूरीयों को भी फ्राइ कर लेंगे I hope you'll make it and enjoy with friends. Thank you. पूरी प्राइ कर लेंगे